नमस्ते, मैं हूँ doctor Suresh. Teacher education simplified channel में आपका स्वागत है। यह वीडियो है Jio Meet के बारे में, जो एक ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसिंग ऐप हाल ही में रिलीज़ हुआ है। उसकी तुलना मैं जूम मीटिंग ऐप से करने वाला हूँ। अगर आप जूम मीटिंग ऐप यूज़ करते हो तो आपको Jio meet app भी बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हो। दोनों ही ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसिंग के ऐप है। तो देखते हैं दोनों में क्या समानता और क्या विशेषताएं हैं। जूम मीटिंग ऐप ये एक ऐप है और पीसी वर्जन भी इसका अवेलेबल है, कंप्यूटर्स में भी आप डाउनलोड कर सकते हो। Jio Meet अभी तक सिर्फ ऐप के रूप में उपलब्ध है, सॉफ्टवेयर के रूप में ये उपलब्ध नहीं है। इसका मतलब ये इसका उपयोग हम कंप्यूटर में नहीं कर सकते, सिर्फ स्मार्टफोन में कर सकते हैं। यहाँ तक कि इसका टैब वर्जन भी अवेलेबल नहीं है। जूम मीटिंग ऐप का फ्री वर्जन अवेलेबल है, Jio Meet का भी फ्री वर्जन अवेलेबल है। दोनों में ही हंड्रेड पार्टिसिपेंट्स का लिमिट है फ्री वर्जन में। अब यहाँ पे जो सबसे अच्छी बात आती है Jio Meet की, वो है इसके लिए कोई टाइम लिमिट नहीं है मीटिंग के लिए। जिस तरह से जूम का जो फ्री वर्जन है उसमें 40 मिनट का लिमिट है, वैसा लिमिट यहाँ पर नहीं है। 24 आवर्स लिखा है, इसका मतलब हम मीटिंग अनलिमिटेड कर सकते हैं। जूम का ये एडवांटेज है कि ये एस्टेब्लिश है, प्रूवन है, बहुत सालों से यूज़ किया जा रहा है। Jio Meet अभी अभी आया है तो इम्प्रूव कर रहा है, अपग्रेड हो रहा है धीरे धीरे। अगर शुरुआत में आप देखेंगे Jio Meet तो पूरी तरह से जूम की तरह ही था, लोगो भी जूम की तरह ही था, लेकिन अब धीरे धीरे उसमें चेंजेस आ रहे हैं और वो इम्प्रूव हो रहा है। जूम मीटिंग ऐप में रिकॉर्डिंग अवेलेबल है जो पीसी वर्जन है उसमें, क्योंकि जियो का अभी पीसी वर्जन नहीं है, शायद इसीलिए Jio Meet में रिकॉर्डिंग की फैसिलिटी अभी नहीं है। लेकिन मुझे भरोसा है कि जल्दी इसमें भी रिकॉर्डिंग की फैसिलिटी आ जाएगी, लेकिन अभी तक तो नहीं है ये आई है। जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक तो ये फैसिलिटी Jio Meet में नहीं है। जूम मीटिंग एक नॉन नॉन इंडियन डेवलपर की है और Jio Meet ये इंडियन डेवलपर के। इस हिसाब से Jio Meet के लिए दो मुझे पास प्लस पॉइंट लगते हैं। एक तो ये इंडियन ऐप है और दूसरा ये कि इसके लिए 24 आवर्स का टाइम लिमिट है मीटिंग के लिए, तो एक मीटिंग का हम चाहे जितने टाइम तक कंटिन्यू कर सकते हो। तो अगर आप ऑलरेडी जूम मीटिंग इस्तेमाल कर रहे हैं तो Jio Meet इस्तेमाल करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि जो इंटरफेस है, जो आइकॉन है, वो लगभग एक जैसे है।
अब आपको जूम मीटिंग किस तरह से कंडक्ट करनी है अगर आपको नहीं पता तो मैंने उसका वीडियो बनाया है, Jio Meet का भी वीडियो अलग से बनाया है। इस वीडियो में सिर्फ मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ स्क्रीनशॉट के साथ। अब ये दोनों ऐप के होम स्क्रीन है, अगर आप देखेंगे तो लगभग एक जैसे है, कलर कॉम्बिनेशन थोड़ा सा फ़र्क देख सकते हैं, अदरवाइज जो इंटरफेस हो दोनों का होम स्क्रीन का एक जैसे ही है। उसके बाद हम मीटिंग पे सेकंड आइकॉन पे जब क्लिक करते हैं तो दोनों तरफ हमारे मीटिंग आईडी दिखाई देता है। थर्ड कॉन्टैक्ट पे हम करते हैं तो कॉन्टैक्ट में भी लगभग जो मेन्यू है वो सेम है। अब यहाँ पे सेटिंग में जब जाते हैं तो सेटिंग में जो चैट की सेटिंग है वो जूम में एडवांटेज है कि उसके सेटिंग करने का फीचर जूम में है, वो फीचर अभी तक तो जियो में नहीं आया है, हो सकता है जल्दी आ जाए। तो एक एडिशनल फीचर चैट का सेटिंग का जूम में है। उसके बाद हम माय प्रोफाइल के सेटिंग में आए तो इसमें भी लगभग एक जैसी बातें हैं, कुछ अलग इसमें नहीं है। मीटिंग का जो सेटिंग है उसमें भी बहुत सारी चीज़ें एक जैसे ही है, कोई फ़र्क उसमें ज़्यादा नज़र नहीं आता। हाँ, जूम में ज़रूर कुछ एक दो फैसिलिटी ज़्यादा दी है मीटिंग के सेटिंग में, लेकिन उससे कुछ खास खास फ़र्क नहीं पड़ता है। जो फ़र्क पड़ता है वो चैट के सेटिंग में, अभी तक जियो में चैट के सेटिंग जो मीटिंग से पहले होता है उसमें अभी तक नहीं आया है। वो चैट का सेटिंग जूम में पूरा है, हम किसको चैटिंग के लिए अलाउ कर सकते हैं और किसको नहीं कर सकते, वो जियो में अब तक नहीं आया है, लेकिन मुझे लगता है जल्दी आ जाएगा। अबाउट के स्क्रीन में देखेंगे तो लगभग एक जैसा ही इंटरफेस, एक जैसी ही पॉइंट्स इसमें दिए हुए हैं। जब हम मीटिंग स्टार्ट करने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करते हैं तो हम इस तरह से देख सकते हैं दोनों का ही इंटरफेस बिल्कुल ही एक जैसा है। जब मीटिंग स्टार्ट हो जाती है तो उसमें आप मेन्यू देख सकते हैं, अलग-अलग फीचर्स तो लगभग सेम है। स्पीकर का आइकॉन है, camera, selfie camera, rear back camera, यहाँ पे भी इस तरह से एक मीटिंग एंड, ये पूरा जो इंटरफेस है पूरा एक जैसा ही हमें दिखता है। जियो में ये फुल स्क्रीन किया हुआ इसलिए इस तरह से दिखता है, अदरवाइज दोनों का इंटरफेस एक जैसे ही है। अब यहाँ पर आते हैं, जब हम मीटिंग, जब ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसिंग चालू है, मीटिंग शुरू है, तो यहाँ पर मीटिंग की सेटिंग हम देखते हैं इसमें क्या-क्या है। अगेन जो हमने पिछली बार कहा था कि चैट का जो सेटिंग है वो जूम में एडिशनल है, वो अभी तक जियो में नहीं आया है। और दूसरा वेटिंग रूम का जो ऑप्शन है वो भी अभी तक जियो में मुझे नहीं दिखा है। तो ये जो एडिशनल फीचर जूम के है, जिसमें हो सकता है जल्दी जियो में भी दिखने लग जाए, लेकिन ये फीचर्स यहाँ पे नहीं है।
जब हम मीटिंग का शेयर स्क्रीन करते हैं तो शेयर स्क्रीन में जूम में हमें अलग अलग ऑप्शन दिखाई देते हैं क्या हमें शेयर करना है। अगर हम वही अगर जियो में आते हैं, jio meet में हमें उस तरह के ऑप्शन नहीं दिखाई देते। सिर्फ एक मैसेज आता है कि हमें ये अलाउ करना है। जैसे हम अलाउ करते हैं तो हमारा होम स्क्रीन दिखने लगता है और हमारा छोटा वीडियो हो जाता है। तो यहाँ पर ये अलग अलग ऑप्शन नहीं है जो यहाँ पे लिखे, जैसे हमें डॉक्यूमेंट शेयर करना है अगर, या फिर गूगल ड्राइव से शेयर करना है तो ये, या फिर व्हाइट बोर्ड का ऑप्शन अभी तक जियो में नहीं है। तो यहाँ पे भी जियो की शायद फीचर्स अभी उनके शायद आने वाले हैं। जब हम मीटिंग को लीव कर रहे हैं, एंड कर रहे थे, दोनों के इंटरफेस लगभग एक जैसे है। तो इस तरह से हम देखेंगे कि दोनों ही ऐप जो है वो लगभग उनका इंटरफेस एक जैसा है। अगर आप जूम इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको Jio Meet इस्तेमाल करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप फ्री वर्जन कर रहे हैं तो फ्री वर्जन में Jio Meet को ज़्यादा एडवांटेज है क्योंकि उसको टाइम लिमिट नहीं है मीटिंग का। और दूसरा ये इंडियन ऐप है, तो ये दोनों एडवांटेज के साथ हम ये कह सकते हैं कि हम ये धीरे धीरे जूम से लेकर Jio Meet तक ट्रांसफ़र हो जाना चाहिए, क्योंकि ये एडवांटेज हमें आ रहे हैं और उसके अपग्रेड अभी आ रहे हैं धीरे धीरे। तो मुझे लगता है कि जो जो फीचर्स जूम मीटिंग में या फिर अच्छे ऑनलाइन मीटिंग में आते हैं वो सारे Jio Meet में आ जाएंगे। और ख़ासकर हमें एजुकेशन में यूज़ करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा अगर हम इसका टाइम लिमिट का फीचर अगर देखते हैं तो। तो अगर आप शिफ्ट होना चाहते हैं तो आपको कोई जूम से Jio Meet में आने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको अलग से सीखने की ज़रूरत नहीं, पूरा का पूरा इंटरफेस लगभग एक जैसा है। Thank you very much. Video को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।